है, जो अस्थमा के पेशेंट्स हैं उनको परेशानी हो रही है और कई लोगों को आंखों में जलन की शिकायत है, गले में खराश की शिकायत है। कई इलाकों में एक्यूआई वो पहुंच चुका है 400 के पार। गुरुग्राम की बात करें तो एक्यूआई यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 400 के पार पहुंचा है। फरीदाबाद में 300 के पार पहुंचा है और ये लगातार आपको बता रहे हैं दिल्ली एनसीआर का पूरा ऐसा ही नजारा है। तस्वीरें आपको बता रही हैं किस तरीके से स्मॉग जिसे कहते हैं, यानी कि धुंध और प्रदूषण का ये मिला हुआ स्मॉग है जो लोगों की परेशानी का सबब बना है। गुरुग्राम में एक्यूआई 300 के पार पहुंच चुका है। 100 के ऊपर होता है तो ये जो है थोड़ा ठीक नहीं माना जाता, लेकिन अब आप समझ सकते हैं फरीदाबाद में 300 है, कई इलाकों में 400 के पार एक्यूआई पहुंचा है। तो किस तरीके से गैस चैम्बर दिल्ली एनसीआर का ये पूरा इलाका बनता जा रहा है, चाहे पराली जलाने के मामले हों, चाहे आ, किसी भी तरह के प्रदूषण की बात हो, तो कहीं ना कहीं दिल्ली एनसीआर में रहने वाले लोग जो है उनके लिए बड़ी परेशानी का सबब बना हुआ है। हालांकि कई जगह पर कंस्ट्रक्शन के काम को रोक दिया गया है क्योंकि उससे भी प्रदूषण में इजाफा होता है, लेकिन कई जगह पर पराली जलाने के केस सामने आ रहे हैं और उसको लेकर भी सरकार प्रशासन सतर्क है, लोगों को अवेयर किया जा रहा है और जो लोग पराली जला रहे हैं उनके खिलाफ जुर्माना भी लगाया जा रहा है। और ये तमाम चीजें जो हैं कहीं ना कहीं इस प्रदूषण को बढ़ा रही हैं और ये स्मॉग जो है दिल्ली एनसीआर वासियों के लिए कहीं ना कहीं अभिशाप बना हुआ है। कई तरह की दिक्कतें लोगों को जो है पेश आ रही हैं, आंखों से पानी, सर्दी, जुकाम, गला खराब की शिकायतें आ रही हैं। इसके अलावा सांस लेने में मरीजों को दिक्कत हो रही है, खासतौर से जो अस्थमा के पेशेंट्स हैं वो काफी परेशान नजर आ रहे हैं। लोगों को अपने चेहरे पर जो है जलन महसूस हो रही है। तो आप समझ सकते हैं कि ये प्रदूषण जो है कितना खतरनाक है और जब 120 के ऊपर, 150 के ऊपर होता है तभी वो ठीक नहीं माना जाता। तो आप समझ सकते हैं जिन इलाकों में 400 के पार पहुंच चुका है वहां पर हालात क्या होंगे।